लोटा सराजी आज क्या चर्चा हुए और क्या राूल गांधी देश भर में जो दूरा करने वाले हैंルクिनमों देखे, आज देश मेंं महंगाई, भेरूजगारी, और जो सामाजिक समरस्टा का माहूल खराब कर रहे हैं और वोट की फसल काटने के लिए देश में जो सामाजिक समरस्ता को छोट पहुँचाने का काम कर रहे हैं दरम निर्पेक्स्ता के जो हमारा समिधान है उस समिधान को छोट पहुँचाने का काम कर रहे हैं उसकी सवाई साहिस सेंस्ताओं को खतम करने का काम कर रहे हैं ये सारी जो चीजे हैं केवल बोट के उपर उनकी निगाह है साम दाम धंड भेद कैसे भी डरा के दमका के और जो लोकतंतर की कैसे कमजूर किया जा सके इस दिशा में जो लोग काम कर रहे हैं इन मुद्दों में से लेकर के और एस इसी ने सबसे चर्चा किया है राहूल गांदी जी ने ये कहा है कि हम लंबा और तकड़े तर करके चाहिए वो किसान हो युवा हो मैलाएं हो दिया था वो पूरा नहीं कर पाए तो उसके लिए हमको जनता के बीच में जन जाकरण के माद्यम से जाना चाहिए और कार्यकरम लंबे कार्यकरम करने चाहिए और जनता क्या चाहती है वो चीज हमको जनता की बात को आवाज बन करके हमें मोधी सरकार के जो कानों में रूही है उसको निकालने का काम करना आज जिंतन शिवर का दूसरा दिन है चर्चाएं खूब हुई एक विक्ति एक पद एक परिवार एक टिकट क्या ये फोर्मुला लग हो पाएगा देखिए जो संगठर में चर्चाएं हैं अलग बाद में जो फाइनल कल जो एक तरीके से सरकूलेट होगा खारियकरम और जो एजेंडा जो फाइनलाइज हुआ है तो मैं समझता हूँ उस वक्त आएंगे लेकिन ये बात काफी समय से चल रही है कि जो विक्ति राजनिती में है वो अचानक अपने परिवार को ला करके और स्थापित करना चाहता है और जिससे लोगों में एक उनके प्रती और उस पार्टी के प्रती जिसका वो नेता है उसके प्रती एक नकारात्मक भाव पैदा होता है तो ये मोटा मोटी ये बात तै हुई है जो आगे आने वाले समय में तै होगी कि ऐसे लोग जो अचा नेता हैं लेकिन अचानक अपने परिवार को लाकर के राजनेती में स्थापित करना चाहते हैं जिससे जनता स्विकार नहीं करती है तो ऐसे निरने करने पड़ेंगे जिससे इस चीज को रोका जाएंगे